हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल VK STUDY में स्वागत है। I hope guys आप लोग का इंटरव्यू का प्रिपरेशन अच्छे से चल रहा होगा और आप सभी को बहुत ही बेसब्री से आप लोग का रिजल्ट का इंतज़ार होगा। तो गाइस आप लोग का जो अप्रेंटिस का रिजल्ट है अब कुछ ही दिन में जारी कर दिया जाएगा। तो रिजल्ट निकलने के बाद जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस है वो थोड़ा तेज़ हो जाता है। तो अब आप लोग के पास जो इंटरव्यू के लिए टाइम है वो काफ़ी कम टाइम बचा है। तो उसी से रिगार्डिंग मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आप लोग के लिए कि आपका इंटरव्यू कब होगा, कहाँ पे होगा, किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे और क्या ड्रेस पहन के जाना है, सारा जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। तो गाइस मैं यहाँ पे अपना खुद का एक्सपीरियंस आप लोग के साथ शेयर करूँगा कि जब मैं अप्रेंटिस का इंटरव्यू देने गया था तो मेरा इंटरव्यू कैसे हुआ था और किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे। तो ये सारा जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जब आप लोग का अप्रेंटिस का रिजल्ट निकलेगा तो कुछ ही दिन बाद आप लोग को इंटरव्यू कॉल लेटर आएगा, जिसमें आपको इंटरव्यू का डेट लिखे रहेगा और वेनस लिखे रहेगा, यानी कि कहाँ पे आपका इंटरव्यू होगा और किस डेट को होगा, सारा चीज़ वहाँ पे मेंशन होगा। तो मोस्टली जो आप लोग का इंटरव्यू होता है वो एस एन टी आई में होता है, ठीक है। और जो अदर स्टेट के बच्चे होते हैं या फिर उड़ीसा के बच्चे होते हैं, उनका जो इंटरव्यू होता है कलिंगा नगर में एक जगह है जजपुर, वहाँ पे होता है। तो यही दो जगह है जहाँ पे अप्रेंटिस का इंटरव्यू होता है। तो इस बार तो सिर्फ झारखंड के बच्चे के लिए ही था, तो इस बार जो आपका इंटरव्यू होगा वो एस एन टी आई में ही होगा, ठीक है। तो वह सबसे पहले बात करते हैं कि आपका ड्रेस कोड क्या होगा। तो ड्रेस कोड तो कोई स्पेसिफिक नहीं है, पर आप जब इंटरव्यू देने जाएंगे तो आपको फॉर्मल कपड़े पहन कर ही जाना है। फॉर्मल मीन्स आप सिंपली ऊपर वाइट शर्ट पहन लीजिए और नीचे कोई भी पैंट पहन लीजिए, पर वो फॉर्मल होना चाहिए। और गलती से भी आप चप्पल पहन के मत जाइएगा, ठीक है, नहीं तो आप वहीं पे रिजेक्ट हो जाइएगा। तो आपको फॉर्मल शूज़ पहन के जाना है और सिंपली फॉर्मल कपड़े पहन के जाना है। और गाइस जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको इंटरव्यू कॉल लेटर में मेंशन होगा वो सारा डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाना है, ठीक है। क्या क्या ले जाना वो सारा चीज़ आपका जो इंटरव्यू कॉल लेटर आएगा उसमें सारा चीज़ मेंशन होगा, ठीक है। तो जब वहाँ पे जब आपका एंट्री होगा तो सबसे पहले आपको वहाँ पे कुछ फॉर्म भरने होंगे। तो सारा फॉर्म वहाँ पे भराया जाता है, सारा वहाँ पे जो भी असिस्टेंट रहते हैं वो सारा फॉर्म को क्या करते हैं अच्छे से आपको फिल करवाएंगे। उसके बाद जो भी आप डॉक्यूमेंट देंगे वो सारा डॉक्यूमेंट का अच्छा से वेरिफिकेशन होगा। उसके बाद आपको एक फ़ाइल में वो सारा डॉक्यूमेंट को दे दिया जाएगा। उसके बाद आपको इंटरव्यू के लिए वेट करना होगा। तो वह वहाँ पे जो इंटरव्यू होता है दो तीन रूम में एक साथ इंटरव्यू चलते रहता है, क्योंकि अगर एक ही रूम में इंटरव्यू होगा तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा, क्योंकि बच्चे काफ़ी ज़्यादा रहते हैं। इसलिए इंटरव्यू दो तीन रूम में होता है ताकि इंटरव्यू जो हो जल्दी जल्दी हो। तो जब आपका इंटरव्यू का नंबर आने वाला होता है तब आपको इन्फॉर्म कर दिया जाता है कि इसके बाद आपका नंबर है तो आप रेडी रहिए। तो जो फाइल आपको मिला था वो फाइल लेकर आपको रेडी रहना होता है। तो फिर जब आपका इंटरव्यू का नंबर आएगा तो जब आप गेट से एंट्री करोगे तो सिंपली आप परमिशन लेकर एंट्री करना।
और जब आप अंदर जाओगे तो सभी जो भी इंटरव्यूअर रहेंगे उन सबको आपको विश करना है, जो भी टाइम रहेगा, good morning, good afternoon, good evening, जो भी रहेगा आपको विश करना है। उसके बाद इंटरव्यूअर बोलेंगे आपको बैठने, तो आपको सिंपली बैठ जाना है। और सिंपली जब आप बैठोगे तो आपको प्रॉपर वे में सीधा होकर बैठना है, आपको घबराना नहीं है, आपके फेस पे कॉन्फिडेंट नज़र आना चाहिए इंटरव्यूअर को, तभी इंटरव्यूअर के माइंड में पॉजिटिव इम्पैक्ट जाता है और वो अच्छे अच्छे क्वेश्चन पूछते हैं आपसे। उसके बाद जो आपका इंटरव्यू है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले इंटरव्यूअर आपसे पूछेंगे कि आप कौन सा लैंग्वेज को प्रेफर करेंगे, तो जो भी लैंग्वेज आप बोलेंगे उसी लैंग्वेज में इंटरव्यूअर आपसे क्वेश्चन पूछेंगे। तो जब मेरा इंटरव्यू हुआ था तो सबसे पहला जो क्वेश्चन था मुझसे पूछा गया था कि अपने बारे में बताइए। तो मैंने अपना इंट्रोडक्शन इंग्लिश में दिया था। तो आप लोग को भी अपना इंट्रोडक्शन अच्छे से तैयार कर लेना कि जो भी लैंग्वेज में आप, आपको अच्छा रहेगा, हिंदी या इंग्लिश, जो भी लैंग्वेज में आप चाहते हैं उस लैंग्वेज में आप इंट्रोडक्शन बोल सकते हैं। तो इंट्रोडक्शन को आप अच्छे से रेडी कर लीजिएगा, एकदम कॉन्फिडेंट होकर वहाँ पे बोलना है आपको इंट्रोडक्शन, तभी आप इंटरव्यूअर के माइंड में एक पॉजिटिव इम्पैक्ट बना सकेंगे। तो वह जब मेरा इंट्रोडक्शन ख़त्म हो रहा था तो लास्ट में मैंने अपना फैमिली डिटेल पूरा नहीं बताया था। तो जैसे ही मेरा इंट्रोडक्शन ख़त्म हुआ, इंटरव्यूअर मुझसे अपने फैमिली के बारे में कुछ पूछते हैं, लाइक कि आपके पापा क्या काम करते हैं, ये सारा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। तो आप चाहे तो आप भी अपना इंट्रोडक्शन के लास्ट में कुछ ऐसा ट्विस्ट छोड़ दें जिससे इंटरव्यूअर आपसे उससे क्रॉस क्वेश्चन पूछे और उसका आंसर आप आसानी से बता दो। लाइक मैंने जो कोर्स बताया था वो भी उससे भी रिलेटेड उन्होंने क्वेश्चन पूछा था कि अगर आपका इधर सिलेक्शन हो गया तो आप उस कोर्स को छोड़ेंगे या करेंगे, इस टाइप के भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। और वो सारा चीज़ का तैयारी आपको अच्छे से करके जाना है। तो गाइस जब मैंने अपना इंट्रोडक्शन दे दिया और उससे क्रॉस क्वेश्चन भी इंटरव्यूअर पूछ लिए, उसके बाद मुझे पाँच क्वेश्चन दिया गया मैथ का और उन्होंने बोला कि आप इसको पाँच मिनट में बना के दिखाइए। तो गाइस पाँच में से कुछ क्वेश्चन जो था वो मेंसुरेशन के थे और कुछ क्वेश्चन जो था प्रोबेबिलिटी का था। तो मोस्टली क्वेश्चन जो था वो मेंसुरेशन का था। तो मैंने पाँच में से चार ही क्वेश्चन सही सही बनाए और उसके बाद इंटरव्यूअर को दिया मैंने। इंटरव्यूअर वो सारा क्वेश्चन को स्टेप बाय स्टेप अच्छे से चेक कर रहे थे और मुझसे क्रॉस क्वेश्चन भी पूछा जा रहा था कि आप इस स्टेप को क्यों फॉलो किए। ठीक है, तो सारा चीज़ आपको पता होना चाहिए, जो भी आप बनाएंगे वहाँ पे उसका पीछे का कारण भी आपको पता होना चाहिए कि आप इसको क्यों लगाएं। ठीक है, तो ये सारा क्वेश्चन आपसे भी पूछा जा सकता है। मैथ के क्वेश्चन पूछने के बाद जो दूसरे इंटरव्यूअर थे वो साइंस के क्वेश्चन पूछना शुरू किए। तो सबसे पहले मुझसे दो एसआई यूनिट पूछा गया। पहला जो पूछा गया कि मोमेंटम का एसआई यूनिट क्या होता है, तो जब मैंने उसका आंसर दिया तो फिर एक और क्वेश्चन मुझसे पूछा गया कि इलेक्ट्रिक करेंट का एसआई यूनिट क्या होता है, तो दोनों का ही आंसर मैंने बता दिया था। उसके बाद मुझसे दूसरा क्वेश्चन पूछा गया। तो दूसरा क्वेश्चन पूछने से पहले इंटरव्यूअर मुझे एक वाइट पेपर दिए और बोले सपोज कीजिए आपके पास एक बड़ा सा बॉक्स है, तो उस बॉक्स को आपको उसमें ड्रॉ करना है अलग-अलग और आपको एक में दिखाना है पुल करते हुए और एक में दिखाना है पुश करते हुए, तो किसमें ज़्यादा फोर्स लगेगा और क्यों लगेगा ये चीज़ आप करके बताइए।
तो उसका डायग्राम मैंने अच्छे से बनाया और साथ ही साथ कहाँ पे किस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा और क्यों लगेगा, सारा चीज़ मैंने उस ड्राइंग में ही मेंशन कर दिया था। उसके बाद जब मैंने बना कर दिया तो पूछे कि ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है, तो उसका भी मैंने आंसर दिया। तो जो भी आप वहाँ पे बनाएंगे उसके पीछे का आपको रीज़न पता होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वो सारा चीज़ इंटरव्यूअर आपसे पूछेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था वो इंटरव्यूअर मुझे इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से दिए थे। उसमें क्या किए, वो एक वाइट पेज लिया और उसमें एक डायग्राम बनाए सर्किट, ठीक है, उसमें दो तीन रेसिस्टेंस लगा दिए। उसके बाद डायग्राम बनाने के बाद मुझे बोला गया कि अब बताइए कि एक कौन सा सर्किट है, ठीक है, कौन सा कॉम्बिनेशन इसमें लगा है इस सर्किट में और इसका रेसिस्टेंस कितना होगा। तो ये चीज़ मुझे निकाल कर बताना था, तो वो चीज़ भी मैंने निकाल दिया। वो पैरेलल सर्किट का दिए थे हमको, ठीक है, तो वो चीज़ मैंने सॉल्व किया था। उसके बाद क्या हुआ, जब मैं अपना इंट्रोडक्शन दे रहा था तो उसमें मैंने अपना qualification twelfth with science stream बताया था। तो जो दूसरे वाले इंटरव्यूअर थे वो जो मुझसे साइंस का क्वेश्चन पूछ रहे थे उनको बोलते हैं कि सर ये तो ट्वेल्थ करके आए हैं, तो इनसे आप ट्वेल्थ का क्वेश्चन पूछिए। फिर मुझसे ट्वेल्थ का कुछ क्वेश्चन पूछा गया, इलास्टिसिटी क्या होता है, स्ट्रेन क्या होता है, स्ट्रेस क्या होता है, और एक दो क्वेश्चन पूछा गया था। फिर साइंस और मैथ का क्वेश्चन पूछने के बाद लास्ट में मुझसे पूछा गया कि आप टाटा स्टील क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, तो मैंने बताया। फिर उससे भी रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछा गया कि टाटा स्टील में क्या क्या बनता है, ठीक है, तो सारा चीज़ भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए टाटा स्टील के बारे में, क्योंकि लास्ट में आपको टाटा स्टील से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो इसका भी तैयारी आप अच्छे से करके जाइएगा। तो वही उतना बोलने के बाद वहीं पे मेरा इंटरव्यू फिनिश हुआ। फिर जब आप वापस आएंगे तो एक बार थैंक यू बोल कर वापस आइएगा, ठीक है। तो आज मैंने अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर किया, जब मैं इंटरव्यू देने गया था तो क्या क्या मेरे साथ हुआ, क्या क्या क्वेश्चन पूछा गया, सारा चीज़ मैं आप लोग को बता दिया हूँ, ठीक है। तो उसी के जैसा आपका भी इंटरव्यू होगा, तो आप इस सारा चीज़ का अच्छे से तैयारी कर लीजिए, ठीक है। तो एज आप साइंस और मैथ को अच्छे से पढ़ के जाइएगा, क्योंकि उसी से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। और गाइस साइंस में आप किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक को भी अच्छे से रेडी कर लीजिएगा। हो सकता है आपसे इंटरव्यूअर पूछे कि आपको कौन सा टॉपिक ज़्यादा पसंद है या फिर कौन सा सब्जेक्ट आपको ज़्यादा पसंद है, तो उसी से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। तो ये भी पूछ सकते हो लोग, तो आप एक टॉपिक को भी अच्छे से रेडी कर लीजिएगा ताकि आप वहाँ पे सारा का आंसर अच्छे से दे सको। और गाइस जो भी आप वहाँ पे आंसर दीजिएगा पूरा तरह से कॉन्फिडेंट होकर दीजिएगा। इंटरव्यूअर को ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आप डर रहे हैं या फिर आप रट क्या हैं किसी भी आंसर को, ठीक है। तो आपको पूरे तरह से लॉजिक के साथ सारा चीज़ को पढ़ के जाना है। तो गाइस ये सारा चीज़ होता है अप्रेंटिस के इंटरव्यू में। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। तो गाइस इंटरव्यू होने के दस दिन बाद ही आपका जो इंटरव्यू का रिजल्ट होता है वो जारी कर दिया जाता है। उसके बाद आपको एक मेल आएगा जिसमें आपको medical के लिए सारा इंस्ट्रक्शन दिए रहेगा।
कि आपका medical कब होगा और क्या क्या चीज़ होगा medical में चेक, ठीक है। तो सारा चीज़ वहाँ पे लिखे रहता है मेल में आपका। तो वही टाटा स्टील का जो medical होता है वो सिंपल होता है, सिंपल सिंपल चेक किए जाते हैं। जो टाटा स्टील का medical से रिलेटेड क्राइटेरिया रहता है वो सारा चीज़ वहाँ पे आपको पास करना होता है। Medical में सिंपली गाइज आपका हाइट एंड वेट चेक किया जाता है। वो चीज़ आपका मेंशन रहता है कि आपका हाइट और वेट कितना होना चाहिए। अगर कम भी रहता है तो वो चलता है, ठीक है। आपको कुछ दिनों का टाइम भी मिलता है कि आ, इतना वेट नहीं है तो आप इस वेट को पूरा कर लीजिए इतना दिन के अंदर में। उसके बाद चेस्ट मेजर किया जाता है, उसके बाद ब्लड प्रेशर मापा जाएगा आप लोग का, उसके बाद हाइड्रोसिल चेक किया जाता है, उसके बाद कलर ब्लाइंडनेस चेक किया जाएगा। आपको सिंपली एक कॉपी में कुछ लिखे रहेगा तो उन लोग क्या करेंगे, कॉपी का पेज पलटते रहेंगे, आपको जो भी उसमें लिखा रहेगा उसको बताना रहेगा। उसके बाद कुछ मीटर के दूरी पे कुछ अल्फ़ाबेट्स लिखे रहेगा, उसमें आपको एक आँख बंद करके बताना रहेगा कि वहाँ पे क्या लिखा हुआ, ठीक है। तो इस तरह से आपका आई टेस्ट होगा। उसके बाद आपका ब्लड लिया जाएगा ब्लड टेस्ट के लिए, ठीक है। तो ये सिंपल सा टेस्ट होता है इतना ही, जो कि 95% से भी ज़्यादा लोग इसमें क्या हो जाते हैं, पास हो जाते हैं। तो ज़्यादा दिक्कत का बात नहीं है medical में, बस आपको इंटरव्यू निकालना है अच्छे से। तो आप लोग इंटरव्यू का प्रिपरेशन में जुड़ जाइए पूरा अच्छा तरीका से, ताकि इंटरव्यूअर जो भी आपसे क्वेश्चन पूछे आप उसका आंसर पूरी तरह से कॉन्फिडेंट होकर दे सको। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और जो भी मैंने जानकारी दी आप लोग के लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो गाइस इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ भी, ताकि उनको भी इससे फ़ायदा मिल सके। और गाइस अगर आप हमारे Telegram group से नहीं जुड़े हैं तो आप उससे भी जुड़ जाइए, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और गाइस अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर पूछें। तो मिलते हैं गाइस आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।